नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका आपके अपनी यूट्व चेनल गौर्मेट जाब परप्रपिशन पर दोस्तों आज परिसे में यहाँ पर उप्रस्थित हूँ यूत्तर प्रदेस इस्पेसल सामान ग्यान प्रचन उतर के एक और वीडियो में और इसमें दोस्तों हम ल देखते हुए रहे और जाद से जादा दोस्तों के साथ भी शेयर किजिए इस वीडियो के ताकि वो भी यहाँ पर देख सके इन वीडियो को और इसमें सारे अगर आप इसका पर देखना चाहते हैं तो उसका मैं लिंक आपको डिस्क्रिशन बाक्स में नीचे देदूगा आप वहाँ से देख सकते हैं यहाँ पर आज का वीडियो सेशन तो आज का यहाँ पर पहला क्वेश्चन आपको लोगों को दिख रहा है तो वह है उत्तर प्रदेश का निम लिखित में से कौन सा जिला दच्छिड के पठारी भाग के अंदरगत नहीं आता है तो आंसर इसमें जो आपका हो जाएगा त ठीक है दोस्तों तो चलिए आगे बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं क्या है तो अगला क्वेश्चन है उत्तर प्रदेश को पूर में किस नाम से जाना जाता था तो यह एक्जाम के पॉइंट आप उससे बहुत इंपॉर्टेंट है कई बार एक्जा दोस्तों हो जाएगा सभी लोगों को पता ही होगा इसका आंसर क्या हो सकता है तो आंसर यहाँ पर हो जाएगा United Provincy यानि कि Option No.1 आपका यहाँ पर सही आंसर हो जाता है अगला क्वेश्चन है यहाँ पर उत्तर प्रदेश का छेतरफल कितना है तो दोस्तों यह भी important questions है औ तो आंसर यहाँ पर आपका हो जाएगा 2,4,928 वर्ग किलोमेटर यानि कि Option No.2 आपका यहाँ पर सही आंसर हो जाता है 2,4,928 वर्ग किलोमेटर अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं नेक्स अमाला जो क्वेश्चन यहाँ पर है तो वह है छेतरफल की दर्ष्टी से उत्तरप्रदेश का भारत में कौन सा अस्थान है यह भी Most Important Question है दोस्तों एक्जाम के Point of View से काफी Important है तो छेतरफल की दर्ष्टी से जो उत्तरप्रदेश का अस्थान यहाँ पर है भारत में तो यह आपका चतूर्थ अस्थान है यानि कि Option No.D आपका सही आंसर यहाँ पर ह जाती है तो आंसर यहाँ पर हो जाएगा तराई छेतर के उत्तरी भाग में यानि कि Option No.C आपका यहाँ पर सही आंसर हो जाता है उत्तरप्रदेश में भाबर की तंक पट्टी तराई छेतर के उत्तरी भाग में पाई जाती है Next Question है निम लिखित में किस जिले को शीमा इस पर नहीं करती है तो answer यहाँ पर आपके क्या हो जाएगा answer हो जाएगा option number B यानि की बस्ती जो बस्ती जिला है इसको अंतराश्टी शीमा यहाँ पर इस पर नहीं करती है बाकी सारे यहाँ पर आपके सही answer हो जाते हैं जो आपसा नमर B है यह आपका यहाँ पर सही आंसर हो जाता है अगला कोश्चन यहाँ पर क्या है उत्तर प्रदेश में सरबाधिक वर्सा वाला छेतर कौन सा है most important question है दोस्तों काफी वारिख जामें पुछा गया है यह उत्तर प्रदेश में सरबाधिक वर्सा वाला छेतर है अगला कोश्चन यहाँ पर देखते हैं तो next question है चोर और एवं साबा जहिले पाई जाती है तो दूसरे यहाँ पर आपको बताना है कि जो चोर और साबा जहिले हैं यह कहाँ पर पाई जाती है चौर और साबा जीले किस जगे पाई जाती है तो answer यहाँ पर आपके क्या हो जाएगा जो 4 option आप दिख लीजिए यहाँ पर जो 4 option आपको दिए गये हैं तो answer आपका हो जाएगा पूरभी गंगा के मैदान में यानि कि option नंबर A आपका सही answer हो जाता है जो चौर और साबा जिले हैं ये पूर्भी गंगा के मैदान में पाई जाती हैं नेक्स गॉइस्ट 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 क्या है नियुनिम में से किस से उत्तरपदेश की सीमा नहीं लगती है तो आंसर यहां पर क्या हो जाएगा आंसर आपका हो जाएगा पंजाब यानि कि option number B आपका सही हो जाएगा बाकी राजस्थान और हरिड़ा इन दोनों से उत्तरपदेश की सीमा लगती है तो आपका B answer यहां पर सही answer हो जाता है next question देखते हैं तो अगला question question दोस्तों क्या है कि गंडग नदी का संगमिस्थल निम लिखित में से कौन सा है यह भी काफी important question है दोस्तों exam में पूछा गया है गंडग नदी का संगमिस्थल कौन सा है तो आप हमाई answer यहां पर बताते चलें गंगा नदी का संगमिस्थल तो वो कौन सा है तो आंसर यहाँ पर हो जाएगा हाजीपूर वैसाली यानि कि option number D से आंसर हो जाता है जो गंडग नदी का संगम अस्थाल है तो वो है हाजीपूर वैसाली next question की दरब बढ़ते हैं तो अगला जो question हमारा है उत्तरपदेश में बहने वाली गोमती नदी किस स्थान पर गंगा नदी से मिलती है तो गोमती नदी आप साब जानते होंगे जो उत्तरपदेश में लखनों के हैं गोमती नदी लखनों में है तो आप जानते होंगे लखनों से होकर गुजरी है तो उत्तरपदेश में बहने वाली गोमती नदी जो है किस स्थान पर गंगा नदी से मिलती है तो आंसर आपको यहाँ पर बताना है तो आंसर आपका हो जाएगा option number A यानि की गाजीपुर जो गोमती नदी है यह गाजीपुर में जाकर गंगा नदी से यहाँ पर मिलती है ठीक है बढ़ते अगले question की तरफ तो नेक्स जो हमारे यहाँ पर question है पारीक्षा बांध किस नदी पर अवस्ती थे काफी अच्छा question है यह तो आंसर यहाँ पर आपका जो हो जाएगा तो वो हो जाएगा बेतवा नदी यानि की option number A आपका सही answer यहाँ पर हो जाता है next question यहाँ पर देखते है तो अगला जो हमारे question निखल कर आ रहा है तो वह है रुकुम कोट कौनसा साउर रुकुम कोट के निकट से निम्न में कोंसी नदी गुजरती है आपको यहाँ पर बताना है तो answer आपका हो जाएगा राप्ती नदी यानिकी option number अब डी आपका सही आंसर यहाँ पर हो जाता है नेक्स्ट कोश्चन यहाँ पर देखते हैं जलोड मर्दास में किस रसायन की प्रचोड़ता रहती है अब यहाँ पर मर्दास से समधित कोश्चन है दो तो यहाँ पर मैं टॉपिक वाजी चला हूँ सीरियल से आप लोगों के साथ चला हूँ ताकि सारे के सारे टाफिक उत्तरब्देश के इस्पेशल जो उत्तरब्देश समान गयान है उसके मैं यहाँ पर कलेट कर सकूँ तो अब आते हैं यहाँ पर मर्दा पर तो जलोड मर्दा में किस रसायन की प्रचोरता रहती है तो आपको यहाँ पर बताना है कि जलोड मर्दा होती है इसमें किस रसायन की प्रचोरता रहती है तो आंसर आपका यहाँ पर क्या हो जाएगा जलोड मर्दा में किस रसायन की प्रचोरता यहां पर रहती है तो आंसर आपका यहां पर हो जाएगा काली मर्दा जलोड यहां पर question क्या है कि जो आपकी जलोड मर्दा होती है यहां पर थोड़ सा confusion हो रहा है दोस्तों हाँ देख लेते हैं जलोड मर्दा में किस रसायन की प्रचोरता रहती है तो जो जलोड मर्दा होती है इसमें किस रसायन की प्रचोरता रहती है तो आंसर आप कहीं पर हो जाएगा अपसर नमर ए आप कहीं पर सही हो जाएगा पोटास एम चूना जो जलोड मर्दा होती है इसमें पोटास और चूना की प्रचूरता रहती है तो ये आपका यहाँ पर सही आंसर हो जाता है नेक्स्ट कुछन यहाँ पर देखते हैं नेक्स्ट कुछन हमारा जो है तो वह है प्रदेश का कौन सा जिला और नाली का अपरदन से अधिक प्रभावित है तो आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा प्रदेश का कौन सा जिला और नाली का अपरदन से अधिक प्रभावित है तो आंसर आपका जो हो जाएगा तो यह हो जाएगा आपका option number D यानि की इटावा जो इटावा जिला है यह और नाली का जो अपरदन है उससे जो है अधिक प्रभावित है ठीक है नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं तो अगला जो हमारा क्वेश्चन है तो वह है किस म्रदा को इस्थानी भासा में रेगूर यानि की काबर या कपास म्रदा कहा जाता है तो यह काफी important question है दोस्तों तो answer यहाँ पर क्या हो जाएगा answer जो आपका यहाँ पर हो जाएगा तो यह हो जाएगा काली म्रदा यानि की option number भी यहाँ पर आपका सही answer हो जाता है काली म्रदा को इस्थानी भासा में रेगुर या काबर या कपास मृदा कहा जाता है ठीक है नेक्स्स कॉश्चन दोस्टों है मृदा अपरदन सरबाधिक किस जिले में होता है तो ये भी important question है मृदा अपरदन जो आपके option यहाँ पर दीगे है इस जिले में आपका मृदा अपरदन जो है ये सरबाधिक यहाँ पर होता है अगला question देखते है तो नेक्स्ट यहाँ पर जो question है प्रदेश में वाईव मृदा अपरदन से सरबाधिक प्रभावित छेतर है तो आंसर यहाँ पर हो जाएगा पश्चमी छेतर जो पश्चमी छेतर है यह सरवाधिक वाय मृदा परदद से प्रभावित छेतर है अगला क्वेश्चन है माड मृदा उत्तर परदिस्क के जिलो में पाई जाती है तो दूस्से यहाँ पर आपको बताना है कि जो माड मृदा है यह उत्तरबदिस के किन जिलो में पाई जाती है तो जो आंसर यहाँ पर देगें, देखिए यूपी लेक पाल दूसर सोला का पूशा गए क्विश्जन है तो यहाँ पर जो answer आपके दिये गए हैं तो answer आपके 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 सही correct answer जो होगा तो यह हो जाएगा पसिमी सीमा जिलू में यानि कि option number A आपके सही answer हो जाता है next और जो अंतिम question है आज की इस उतरब दिस special कातुपा है निम्र में से किन मरदा पस्तोरों के साथ हलकी दोमट मरदा मिलती है तो यहाँ पर आपको बताना है कि किस मरदा के साथ हलकी दोमट मिटी मिलती है तो answer यहाँ पर क्या हो जाएगा भोंटा मरदा यानि कि option number A आपका सही answer हो जाता है तो दूसरे यह थे आज का यहाँ पर UP special इसी तरह से यह series continue जारी रहेगी एक topic वाज जिसमें question चलेंगे और systematic तरीक से आपको question इसमें बताएंगे और सारे के सारे जो previous questions हैं जो exams में आए फ़ी questions हैं उत्तरब दिससे समनेद वही question यहाँ पर हम लोग कुछ के रूप में देखेंगे तो इस वीडियो को आप जरूर देखें और इस पूरी series को जरूर देखें और दूसरे यहाँ पर मैं आपको और बताना चाहूँगा कि मैंने सामान ग्यान के लिए आपके UP वीडियो के लिए पूरी series बना रखी है जिसमें मैंने इतिहास, राजबेउस्ता, अर्थसास और विविद्र सारे के सारे topic यहाँ पर cover किये हैं लगभग वो series पूरी खतम हो रही है काफी वीडियोस उसमें मैंने काफी वीडियोस उसमें लगभग मैंने काउंट नहीं की हैं काफी वीडियोस उसमें बनाया है 2020 questions की quiz के रूप में और उनको describe भी क्या है कि एक चीज़ को तो उसको भी जरूर देखें तो मिलते हैं नए वीडियो के साथ तत्त के लिए thanks for watching